तो आज जो है इस वीडियो में यानी कि आप लोगों का जो काफ़ी कमेंट्स मुझे आया है कि सर सेक का जो है एग्ज़ाम सेंटर जो ऑनलाइन के माध्यम से होने हैं वो जो है कहाँ रहेंगे, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट सिटी में जो है हम लोगों का एग्ज़ाम सेंटर देखने को मिलेंगे या फिर नहीं मिलेंगे, या फिर जो है अहमदाबाद में ही कंडक्ट कराया जाएगा। क्योंकि आपको पता होगा कि जो इसके एग्ज़ाम है वो ऑनलाइन के माध्यम से होने हैं और जो ये ऑनलाइन के माध्यम से होंगे तो इन्होंने अभी सेंटर सिलेक्शन का कोई भी जो है ऐसा नोटिस नहीं दिया है कि आपको सेंटर सिलेक्शन करना है, ठीक है। तो होंगे और सिलेबस क्या रहेंगे, नंबर ऑफ क्वेश्चन क्या रहेंगे, और उसके बाद फिर जो रिसेंट में अभी आईपीआरसी के आवेदन लिए जा रहे हैं, जो फॉर्म भराए जा रहा है, इनका एग्जाम जो है कब तक होने की संभावना है, तो डिटेल से जो है आज इस वीडियो में पूरा चर्चा करने वाले हैं। आप शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए और जो चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो आ, सबसे पहले जो आ, स्पेस एप्लीकेशन सेंटर अहमदाबाद है इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं इनका जो एग्ज़ाम डेट दिया गया है कि आपका अप्रैल और मई के बीच में जो है आपका एग्ज़ाम कंडक्ट करा लिया जाएगा। ये एक संभावित डेट है, इसमें हो सकता है कि परिवर्तन देखने को मिल सकता है, बट मेरे ख्याल से परिवर्तन नहीं होने वाला है ना। आपके जो है अप्रैल मई के बीच में जो है एग्ज़ाम कंडक्ट करा लिए जाएंगे। और रही बात सेंटर का, तो सेंटर मोस्टली चांसेस है कि आपके जो है सेंटर अहमदाबाद में रहेंगे, क्योंकि इन्होंने अगर जो है डिफरेंट डिफरेंट सिटी में अगर सेंटर दिया जाता है यानी आपके नियरेस्ट सिटी में, तो जो है सेंटर का सिलेक्शन करा लिया जाता है, जैसे कि सतीश धवन, विक्रम साराभाई और जो है यूआरसी के द्वारा कराया गया था। तो इन्होंने सेंटर का सिलेक्शन नहीं करवाया, इसका मतलब ये है कि हो सकता है कि और जो कुछ चुनिंदा सिटी है वहाँ दिया जाए, आपके जैसे नियरेस्ट में तकरीबन 10 या 12 सिटी में दिया जाए, लेकिन मोस्टली चांसेस है कि आपकी एग्ज़ाम जो है अहमदाबाद में ही कंडक्ट कराए जाएंगे। और इसके बाद मैं बात जो है मैं सिलेबस की बात करूं तो जितने भी टेक्निकल असिस्टेंट और टेक्नीशियन बी के हैं, इनका जो सिलेबस प्रीवियस में जो ऑफलाइन एग्जाम कंडक्ट होता था उसमें जो नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है 90 रहते थे, यानी कि 90 क्वेश्चन जो है आ, हुआ करते थे। तो अभी ऑनलाइन के माध्यम से जितने भी एग्जाम हुए हैं या तो प्रश्न 80 रहे हैं या फिर जो है आपके प्रश्न जो है साठ रहे हैं, है ना। तो मोस्टली चांसेस है कि आपके प्रश्न जो है 80 रहेंगे, ठीक है। हो सकता है 60 भी रहे, आ, मैं क्लियर रूप से नहीं कह सकता, बट जो है साठ या अस्सी रहेंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपके जो नंबर ऑफ क्वेश्चन है वो उससे ज़्यादा कोई इफेक्ट नहीं होने वाला है, क्योंकि आपके जो टेक्निकल पार्ट रहेंगे वो तकरीबन जो है साठ से अस्सी परसेंट जो है आपके टेक्निकल रहेंगे। यानी मैं बात करूं तो आपके जो है साठ प्रतिशत लगभग जो है आपके टेक्निकल रहेंगे, और सॉरी साठ परसेंट नहीं, आपके एट्टी एट्टी परसेंट जो है, है ना, आपके 80 परसेंट जो है आपके टेक्निकल पार्ट रहेंगे, यानी कि जैसे कि आप जो है तकनीशियन बी के हैं तो आपके जो प्रश्न रहेंगे, अगर 80 प्रश्न पूछते हैं तकनीशियन बी, अगर आ, कोई आप ट्रेड से हैं जैसे वेल्डर से हैं, फिटर से हैं, तो आपके जो है फिटर ट्रेड से जो है अस्सी प्रश्न रहेंगे, तो उनमें जो है साठ प्रश्न आपको जो है अपने ट्रेड थ्योरी से देखने को मिलेगा। यही सेम जो डिप्लोमा वालों के लिए जो ब्रांच है, अगर आप जो है कोई मैकेनिकल से हैं या इलेक्ट्रिकल से हैं तो आपके ब्रांच से अस्सी परसेंट रहेंगे, बाकी जो है नॉन टेक रहेंगे। नॉन टेक में आपके मैथ हो जाते हैं, रीजनिंग हो जाते हैं, उसके बाद जो है कुछ जीके वगैरह के क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं। उसके बाद जो आपका एग्ज़ाम होने के बाद जो है आपके स्किल के स्किल टेस्ट कराए जाते हैं। तो ये बेसिक सी चीज़ें हैं जो मैंने काफ़ी बार काफ़ी बार जो है वीडियो में डिस्कस किया है, तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को पता ही होगा। तो आप लोग यही मान के चल सकते हैं कि आपका सेंटर जो है अहमदाबाद में ही होगा और जो है ऑनलाइन के माध्यम से एग्ज़ाम जो है कंडक्ट कराया जाएगा। अब जो है आईपीआरसी पे बात कर लेते हैं और इसका जो एडमिट कार्ड आप लोगों का जो जारी होगा, ये अगर एग्ज़ाम आप जो है मई में हुए, जैसे फॉर एग्जांपल के तौर पर बताता हूँ कि मिड मई में पंद्रह या जो है बीस मई के हुए, तो दस से बारह दिन पहले जो है आपका एडमिट कार्ड जो है जारी हो जाएगा, या फिर जो आपको सूचना मिल जाएगा कि जो है आपका एग्ज़ाम का जो सिटी रहने वाला है वो कहाँ रहने वाला है, है ना। और वही मैं आईपीआरसी के बारे में बात करूँ तो इनका एग्ज़ाम जो है मई जून में होने की पूरी संभावना है, क्योंकि अभी जो है मैन पावर में एम्प्लॉय की कमी है और जितने भी पेंडिंग थे सभी को जो है जल्द ही अपॉइंटमेंट लेटर दिया जा रहा है और जल्द जल्दबाजी में जो है जल्द ही जो है इसका ज्वाइनिंग कराया जा रहा है। तो मुझे नहीं लगता कि इसमें भी जो है ज़्यादा टाइम लगेगा आपका एग्ज़ाम, क्योंकि उस टाइम जो वैकेंसी थी वो कोविड के कारण जो है डिले हो गया था। बट अभी के जो भी प्रोसेस हैं वो बहुत जल्दी होने वाले हैं और जो है आपका एग्ज़ाम भी मई जून के आसपास में जो है हो जाएंगे। तो आप लोगों को जो है बिल्कुल भी इन सब बातों पे ध्यान नहीं देना है और अपनी तैयारी पे फोकस करना है, क्योंकि इनका जो सिलेबस है वो आप लोगों को पता ही होगा, क्योंकि जो है इन्होंने मेंशन कर दिया है कि हम जो कितने क्वेश्चन सीबीटी के माध्यम से पूछेंगे और निगेटिव मार्किंग भी होंगे, यानी थ्री इन वन का जो है निगेटिव निगेटिव मार्किंग होंगे। तो इनमें जो है नंबर ऑफ क्वेश्चन अस्सी है और वही चीज़ें सेम रहने वाला है, यानी कि आपकी जो है टेक्निकल फील्ड से जो है अस्सी से नब्बे प्रश्न आएंगे, बाकी जो है नॉन टेक से आएंगे, जो वर्कशॉप कैलकुलेशन वगैरह हो गया उनसे आएंगे। और यही सेम चीज़ जो है डिप्लोमा वालों के लिए भी लागू होता है। और इसका जो है ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया चालू है, जो ऑनलाइन आवेदन नहीं किए हैं वो जो है ज़रूर इसका ऑनलाइन आवेदन करें अगर आप एलिजिबल है तो। जो है इसरो में बार बार ऐसे मौका नहीं आता है, बहुत अच्छा है आईपीआरसी यूनिट की तरफ से जो इतना अच्छा बहाली देखने को नहीं मिला था प्रीवियस में, प्रीवियस में बहुत कम था।
तो इस बार जो है आप लोगों को बिल्कुल अच्छे से तैयारी करना और लेना है। और बाकी रही स्किल में भी अभी जो है पचास परसेंट कर दिया गया है कि अगर चालीस परसेंट कर दिया जनरल के सॉरी ओबीसी वगैरह के लिए, और बाकी जनरल के पचास परसेंट। उस टाइम जो है साठ परसेंट हुआ करते थे कि आप जो है साठ परसेंट मार्क्स लाएंगे तभी जो आप स्किल के लिए शॉर्ट लिस्टेड हो, हो मतलब स्किल टेस्ट में जो है पास होते थे। तो अभी तो हल्का सा जो है छूट भी मिल गया है, तो आप लोग जो है अच्छे से कीजिए। और बाकी स्किल वगैरह कैसे करने हैं तो मैं वो बताने वाला हूँ आप लोगों को, क्योंकि मैंने स्किल वगैरह जो है इसरो का काफ़ी अटेंड करी है और कोई भी प्रॉब्लम जो है आप लोगों को नहीं होने वाला है ना। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही। इसरो के रिगार्डिंग अपडेट पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और भी कोई प्रॉब्लम हो तो आप जो है कमेंट्स कीजिए, क्योंकि मैं कमेंट्स देख के ही वीडियो बनाता हूँ, है ना। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही।